हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बच्चों। बच्चों जैसा कि आप जानते हैं कि हम Concentration ऑफ ओर पढ़ रहे हैं। Concentration ऑफ ओर आप जानते ही हो कि क्या होता है। Concentration मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि Concentration क्या होता है। इसी टॉपिक में मैंने आपको बताया कि Concentration होता है ओर का Concentration करना मीन्स उसमें से उसके जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो बाहर निकालना। फिर मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहले उस ओर का सैंपल लिया जाता है, उस ओर का सैंपल चेक किया जाता है कि इसमें कौन सा मेथड जो है वो हम अडॉप्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट मेथड मैंने ये बताया था कि हाइड्रोलिक वॉशिंग, जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था हाइड्रोलिक वॉशिंग या ग्रेविटी सेपरेशन। तो जब सैंपल को चेक किया जाता है कि ओर में कुछ पार्टिकल्स जो हैं वो हैवी हैं और कुछ जो हैं वो लाइटर हैं, तो तब हम हाइड्रोलिक वॉशिंग करते हैं। जो लाइटर पार्टिकल्स हैं इम्प्योरिटीज़ के वो वॉश डाउन हो जाते हैं और जो दूसरे हैं वो इस क्लैंप बोर्ड में फंस जाते हैं और वो और के और में से मेटल होता है जो यहाँ पे फंस जाता है, हम उसको सेपरेट कर लेते हैं। लेकिन अगर मान लो एक और है और उस और को आ, हमने उसमें से मेटल को एक्सट्रैक्ट करना है और उसके साथ इम्प्योरिटीज़ हैं और उन इम्प्योरिटीज़ को अब हमें क्या करना है, Concentration करनी है उसकी। सबसे पहला स्टेप यही होता है कि हमें उसकी Concentration करनी होती है, उसकी इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करना होता है। तो बेटा होता क्या है कि जैसे फर्स्ट हाइड्रोलिक वॉशिंग में मैंने बताया कि सैंपल को चेक किया जाता है और थोड़ा सा सैंपल लेके चेक करते हैं कि क्या उसमें से कुछ लाइटर और कुछ हैवी रहा, तो तब वहाँ पर हाइड्रोलिक वॉशिंग करते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि मान लो एक और ली और उस ओर के अंदर जो क्या है कि उसके सैंपल चेक किया जाता है, उस सैंपल में ये देखा जाता है कि इस वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा जाता है, मीन्स उसके आसपास मैग्नेट रखा जाता है। तो वो देखते हैं कि यहाँ पे कुछ चीज़ें जो हैं वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रही हैं और कुछ जो है नहीं हो रही हैं। तो उस बेस पे जो फिर वो मेथड जो यूज़ करते हैं वो मेथड होता है Magnetic Separation, कि उनमें से कुछ पार्टिकल्स जो हैं वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं और कुछ जो है वो नहीं हो रहे। तो ऑटोमेटिकली क्या करेंगे, वो Magnetic Separation करेंगे, मीन्स उसको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखेंगे और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखने से जो चीज़ें मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रही हैं वो अलग सेपरेट हो जाएंगी और जो नहीं हो रही हैं वो अलग हो रही हैं, अलग हो जाएंगी। अब केस दोनों हो सकते हैं, या तो गॉग मीन्स जो इम्प्योरिटीज़ हैं या तो वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो सकती हैं, उन्हें हम अलग कर सकते हैं, या दूसरा केस ये हो सकता है कि जो ओर के अंदर मेटल है, ठीक है, वो जो है वो मैग्नेटिक फील्ड की तरफ अट्रैक्ट करता है। जब ओर करेगा अट्रैक्ट तब गॉग नहीं करेगा, जब गॉग अट्रैक्ट करेगा तब ओर नहीं करेगा। तो इस केस में हम Magnetic Separation यूज़ करते हैं और एक चीज़ आइदर गॉग मीन्स इम्प्योरिटीज़ या और जिसके अंदर मेटल है वो इनमें से एक कोई चीज़ मेटल की तरफ, सॉरी मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी और दूसरी नहीं होगी, और इस, इस तरीके से हम उसकी सेपरेशन कर सकते हैं। तो इसी को हम कहते हैं concentration by the method of Magnetic Separation. इसमें होता क्या है बच्चे, इसमें हमारे पास जैसे कि ये सेटअप है, इस सेटअप में देखना है आपने कि होता क्या है कि जो ओर है वो यूजुअली पाउडर्ड फॉर्म में होती है, अगर नहीं होगी तो उसको पहले पाउडर्ड फॉर्म में किया जाता है और उसको इनलेट के अंदर डाला जाता है। यहाँ डाला इनलेट के अंदर। अब उस ओर के अंदर गॉग भी है और ओर का जो मेटल है वो भी होगा, जो हमने इसके अंदर डाल दिया। अब वो मिक्सचर है पूरी, उसमें मैग्नेटिक पार्ट भी है और नॉन मैग्नेटिक पार्ट भी है। अब जब हमने इसके अंदर डाल दिया तो ये वाला पोर्शन जो है और ये, ये दो व्हील हैं, जिन व्हील के ऊपर ये बेल्ट है, ये बेल्ट जो है वो घूमती रहती है। जैसे आपने चक्की देखी होगी जहाँ पे आप गुंदम या आटा पसवाते हो या फिर आ, धान जो है वो निकालते हैं, तो वो क्या होता है, यहाँ से डालते हैं और यहाँ से ये घूमता रहता है, ये व्हील जो है ये घूमता रहता है और ये बेल्ट जो है यहाँ से ऐसे घूमती रहती है, घूमती रहती है ऐसे इस व्हील के ऊपर। तो होता क्या है बेसिकली कि इनमें से एक व्हील के अंदर यहाँ पे मैग्नेट की स्ट्रिंग्स लगा दी, दी जाती हैं। जैसे ये मैग्नेट लगा दिया यहाँ पे, ये मैग्नेट लगा दिया। अब जब हमने और इसके अंदर पाउडर्ड फॉर्म में डाली, उसमें मैग्नेटिक पार्ट भी है, नॉन मैग्नेटिक पार्ट भी है। मीन्स या तो गॉग जो है, जो इम्प्योरिटीज़ मैग्नेटिक पार्ट होंगी, मीन्स जो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होंगी, या फिर और जिसके अंदर मेटल है वो मैग्नेटिक पार्ट के साथ अट्रैक्ट करेगी। दोनों में से एक चीज़ जो है वो अट्रैक्ट करेगी। जब हमने इसके अंदर डाला, हमने इस मशीन को ऑन किया, तो यहाँ से जब ये व्हील घूमेगा, ये वाला व्हील भी घूमेगा, ये वाला व्हील भी घूमेगा, तो घूमेगा तो ये बेल्ट जो है ये रिवॉल्व करेगी, रिवॉल्व करेगी तो जो ये मटेरियल है ये यहाँ से जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे बेल्ट के साथ। अब जब यहाँ पे पहुँचा तो जो पार्ट इस मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होगा वो यहाँ से इस साइड में आ जाएगा, वो यहाँ पे फॉल करेगा, और जो क्योंकि मैग्नेट इसको अपनी तरफ खींचेगा, और जो नॉन मैग्नेटिक पार्ट है वो इस तरफ चला जाएगा, वो यहाँ से नीचे गिर जाएगा। इस तरीके से मैग्नेटिक पार्ट जो है वो अलग हो जाएगा और नॉन मैग्नेटिक पार्ट जो है वो अलग हो जाएगा। बच्चे फिर से बता देता हूँ मैं, इस, इसकी आप थ्योरी खुद से लिख सकते हो कि हम क्रश्ड ओर को क्रश करते हैं, इसमें इनलेट में डालते हैं, यहाँ क्लैंप व्हील पे ये घूमता है, यहाँ पे व्हील लगाया जाता है और ये व्हील जो है वो मैग्नेटिक है और ये ऐसे ही व्हील है रोटेट करने के लिए। ये बेल्ट जो है यहाँ पे रोटेट करती है, इसके ऊपर से और के पार्टिकल्स आते हैं, यहाँ पे जब पहुँचते हैं तो जो मैग्नेटिक पार्ट है वो इसकी तरफ मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा, वो यहाँ पे आके गिरेगा, इसको हम अलग से स्टोर कर लेंगे, और जो नॉन मैग्नेटिक पार्ट है इसको वो यहाँ से इसकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा और सीधा इस साइड में गिर जाएगा, इसको हम अलग से सेपरेट करेंगे। अब मान लो जो और है, जो मेटल है, जो इम्प्योरिटीज़ है वो मैग्नेटिक है, तो इम्प्योरिटीज़ जो है वो इस तरफ आ जाएँगी और दूसरा जो मेटल वाला पार्ट है वो इस तरफ आ जाएगा। दूसरा केस है कि अगर जो उसमें मेटल है वो मैग्नेटिक पार्ट है तो वो मैग्नेटिक पार्ट जो है वो इस तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा और, और जो है वो नॉन मैग्नेटिक होगी वो इस तरफ से गिर जाएगा। तो इस तरीके से हम इम्प्योरिटीज़ को अलग सेपरेट कर सकते हैं और मेटल को अलग तरीके से सेपरेट कर सकते हैं। तो ये सेटअप आपने याद रखना है, this setup is used for the process of magnetic separation. और ये एक बहुत सिंपल प्रोसेस है जिससे हम आ, जो प्रोसेस है उसको कर सकते हैं, Concentration के प्रोसेस को। तो देखो क्या है कि ये तब हम अडॉप्ट करेंगे जब जो इंजीनियर्स होते हैं वो वहाँ से क्या करेंगे, वो सैंपल लेंगे, उस सैंपल को चेक करेंगे। तो वो जब सैंपल को चेक करते हैं मैग्नेटिक फील्ड में तो वो देखते हैं कि कुछ जो है वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, कुछ जो है वहीं है। तो उन्हें पता चल जाता है कि इसमें कुछ ना कुछ मैग्नेटिक पार्ट है, या तो गॉग इसमें मैग्नेटिक पार्ट है या तो जो और है जिसके अंदर मेटल है वो मैग्नेटिक पार्ट है। तो तब वो फिर ये करते हैं Magnetic Separation का। पहले स्टेप में मैंने क्या बताया था कि जब वो चेक करते हैं सैंपल को, जैसे कि हाइड्रोलिक वॉशिंग में बताया था, वो चेक करते हैं सैंपल को, अगर कुछ लाइटर और हैवियर का केस है तो तब वो हाइड्रोलिक वॉशिंग करते हैं कि जो लाइटर है वो वॉश आउट हो जाएगा और जो हैवियर है वो क्लैंप बोर्ड में फंस जाएगा और उसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। लेकिन अगर मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कुछ अट्रैक्ट हो रहा है तो वो फिर Magnetic Separation का यूज़ करेंगे। इसकी थ्योरी की तरफ आते हैं।
ये आप खुद भी लिख सकते हो जो यहाँ पे हुआ है, ज़रूरी नहीं है कि जो यहाँ पे लिखा हो वही लिखोगे आप। Magnetic Separation के बारे में कह रहा है कि it is based on the principle of magnetic properties of the ore, कि ये इस प्रिंसिपल पे बेस है कि उस ओर की मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। Magnetic properties of the component if either the ore particles और द गॉग, कि दो, दोनों में से एक, या तो ओर या फिर gauge means impurities are capable of being attracted in the magnetic field, कि उनमें से एक कोई जो है वो अगर वो मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट कर रही है, मीन्स उनमें से एक कोई जो है वो मैग्नेट, मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, तो तब हम Magnetic Separation का प्रोसेस जो है वो यूज़ करते हैं। Ore is kept in a conveyor, इस कन्वेयर में रखते हैं और वो बेल्ट घूमती है and passes through the magnetic roller, और उसको मैग्नेटिक रोलर के अंदर हम क्या करते हैं, उसको मूव करते हैं। तो जब हम मूव करेंगे तो मैग्नेटिक पार्ट जो है वो अलग हो जाएगा और नॉन मैग्नेटिक पार्ट जो है वो अलग हो जाएगा। This is the process of Magnetic Separation and second method of Concentration. Next method की वीडियो जो है वो मैं अलग से बनाऊंगा, क्योंकि हर एक मेथड की वीडियो मैं अलग से बना रहा हूँ, तो उस मेथड की वीडियो भी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करूँगा। Thank you.